अस्तलाम अलेकुम and welcome to Ease Learning आज हम Oxford Progressive English Book 8 का Union No.3 करेंगे Mysteries यानी Puzzles वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अपने चनल को सब्सक्राइब नहीं किये तो कहने लिए सब्सक्राइब कर लिजेगा आज का मरा टॉपिक है Mystery Stories in the News तो चलने स्टार्ट करते हैं नीचे दिये गए दोनो पजल स्टोरीज हैं जो हाली में रोनुमा हुई थी पर ये इन सबूतों को दोनों केसिस में CCTV कैमरा इंस्टॉल थे ताक कि पता लगाया जा सके कि exactly क्या हुआ था और यकीनल सच को discover यानी ढूंड लिया गया लेकिन इससे पहले कि आप पढ़ें इसके बारे में तो आप देखें कि कैमरे ने क्या ढूंडा होगा क्लास में इस चीज को discuss करें और इसका क्या हल हो सकता था इसके बारे में भी आप सोचें या discuss करें पर्ष कहते हैं लेंडेट को उचे वाजगस पहारों पर जो के इस्टन फ्रांस में है वहाँ एक पुरानी religious building यानी monastery है दो सालों से वहाँ 1100 से जादा कीमती और पुरानी बुग स्काइब थी ये religious building है जहाँ एक library है लेकिन यहाँ तूटने का कोई निशान नहीं था locks को भी तब्दिल कर दिया गया था और दरवाजों को steel से reinforce यानी मजबूत कर दिया गया था लेकिन फिर भी किताबे गाइब हो रही थी शक की फिजा बढ़ गई थी monks यानी religious members जो वहाँ काम करते थे वो सोच रहे थे कि कौन चोर है और वो कैसे अंदर आ सकता है आपके ख्याल में ये किताबे कौन गाइब कर रहा था mystery 2 में बता रहे हैं कि London के south में better sir dog home है ये सबसे बड़ा घर है ना पसंदीदा dogs का ब्रिटन में जहां इनकी देखबाल की जाती है जब तक के उन्हें नया गड़ ना मिल जाए एक महीना हुआ था जब वहाँ का staff dog को खाने देने आया सुबह में तो उन्हें पता चला कि dogs के cages unbolted यानी unlocked थे हाला कि वो dogs अंदर ही थे और खाना गायब था और kitchen बहुत पहला हुआ था गंदई से staff convince हो गया यानी मान गया कि वहाँ कोई भूत है यानी ghost है आपको क्या लगता है कि वहाँ क्या हुआ हुआ होगा जब आप discuss कर लो तो इसका possible solution भी बताना नीचे दे गई न्यूस को पढ़ें और देखें कि आप सही थे या नहीं न्यूस टूब डे में इस mystery के बारे में में लिखा गया monastery यानी religious building जिसकी end यानी boundary पर CCTV ने जाहर किया इस challenging यानी daring थीव को girl court में जो के Alice Eastern के France में है stencils गूसी ने जिसकी उमर 33 years है वो stentberg में engineering school में teacher है जिससे सजा सुनाई गई थी 80th month की यूँकि उसने बल गहरी यानी इल नीगल काम किये थे गूसी ने कहा कि उसे वहाँ कीमती किताबों को शौक लेकर गया और उसने इन किताबों को लेकर अपने छोटे से stress box के flat में जहां बहुत सारी किताबों के volume थे 15th century के वहाँ डाल दिया कुछ wooden cover के साथ थे जिनका वजन किलों में था और वो उन सारी किताबों को अपनी किताबों पर अपनी bicycle पर लेकर जाता था गूस को एक होया हुआ map मिला था madwill time period का यानि जब डागेश period चल रहा था यौरम में उस time का public archive यानि ऐसी जगा जहां पर documents रखे जाते हैं maintain के जाते हैं जो जिसको public भी देख सकती है जिस सिक के जरीए उसे secret का पता चला कि किस तरह वो इस लाइबरी तक पहुँच सकता है उसे attic यानि inside जो अंदर की space है उसको attic कहते है monastery यानि जो religious library है वहां से अंदर जाने का दस्तिया पता चला उसके जरीए बहारुक की दिवारों से उसे उपर चड़ना होगा और फिर वो मुश्किल से बहुत मुश्किल था उसके लिए daring था exterior जो बहार की दिवारे थी वह बहुत steep थी यानि बहुत flat थी तो उन पर जो flat होती है बिलकुल straight होती है उस पर चड़ना जरा मुश्किल होता है कम जगाती CD के लिए भी और फिर वहां से secret chamber में जाया जा सकता था वो chamber ऐसा बना हुआ था कि उसके साथ five doors थे जो like cover type थे और वो library की तरफ अंदर की तरफ खुलते थे उसी बहुत सारे गंटे गुजार देता था इन books को पढ़ने में candle light की रोश्नी में और फिर सूटकेस को वापिस ले जाता था अपने flat में जहां वो उन्हें एतियात और सफाई से रखता था उसने अपनी defense में कहा कि वो जानता था कि जो कुछ वो कर रहा है वो गलत है लेकिन उसे लगा कि इन किताबों पर मिटी और पीजन की drop link थी जिसे नजर अंदाज किया गया यानि जो librarian थ कि तरफ से उसे 11,835 pound का fine लगाया गया लेकिन monastery के librarian ने कहा कि उसे अपनी job यानि teaching job continue करने दें और उसे invitation भी दिया कि वो जब चाहे library में आ सकता है तब से वो library के front door से ही अंदर दाकिल होता है वो क्या आता है और वहीं पर library में किताबे पुड़ता है होब आपको अच्छे से समझ आया होगा अगर आप वीडियो ची लगती है तो काईड़ी लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें जजा करना